Hello and welcome friends, आज का ये वीडियो Microsoft एक्सेस का है और एक्सेस में हम एक बिल लाइक शेप देना और बिल बनाना सीखेंगे। इसके पहले भी वीडियोस बिल बनाने को लेकर के मैं दे चुका हूं और according to your selection, यानी कि जिस कस्टमर को आप सेलेक्ट करेंगे या जो प्रोडक्ट सेलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से वो बिल जनरेट होकर आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए आइए देखते हैं। ब्लैंक database पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करते हैं और फिर यहाँ से व्यू पे क्लिक करते हैं। ये टेबल वन आ रहा है, टेबल वन ही रहने देते हैं। यहाँ पर कर देता हूँ ऑर्डर आईडी, तो यहाँ लिखा मैंने ऑर्डर आईडी और इसे ऑटो नंबर रखता हूँ। फिर यहाँ पे लिखते हैं नेम ऑफ आइटम, यानी कि क्या आइटम परचेज होगा वो चीज यहाँ पर आएगी, तो यहाँ पे दे दिया नेम ऑफ आइटम। और यहाँ पर फिर आइए शॉर्ट टेक्स्ट रखिए। फिर यहाँ पर जैसे ही आएंगे तो यहाँ पर प्राइस की बात कर लेंगे, तो ये हो जाएगा प्राइस। और प्राइस यहाँ पे देने के बाद यहाँ पे दे देंगे करेंसी। ठीक है, करेंसी दे दिया। फिर यहाँ पे देते हैं यूनिट, तो यहाँ पे यूनिट लिखा। अच्छा, यूनिट देते समय यहाँ पे नंबर डेटा टाइप आपको बना देना है और यहाँ पे डबल फील्ड साइज में डबल रखना है आपको, तो यहाँ पे डबल रख लिया मैंने। और यहाँ पे टोटल करना है, तो ये टोटल हो गया। और टोटल करते ही समय यहीं पर Microsoft एक्सेस दो हज़ार सोलह वर्जन की खास बात यह है कि यहीं पर आपको एक मिल जाता है कैलकुलेटेड डेटा टाइप और इसका यूज करके आप टोटल कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा मैंने प्राइस और फिर इनटू यूनिट। अगर आप Microsoft एक्सेस दो हज़ार सात या इस तरह का कोई वर्जन यूज करते हैं तो आपको एक क्वेरी बनानी पड़ेगी, तब ये काम आप कर पाएंगे। तो ये हमने कर दिया यहीं पे और यहाँ से व्यू पे क्लिक किया क्लिक और ये इस तरीके से आ जाएगा। अब ये देख सकते हैं इस तरीके से आया हुआ छोटा सा बिल है, ध्यान दीजिएगा ध्यान से। अब ये देखिए यहाँ पे लिखा मैंने कीबोर्ड, जो भी देना है यहाँ पे दे दीजिए। ठीक है, कीबोर्ड की प्राइस है दो सौ बीस रुपए और ऐसे ऐसे चौंतीस कीबोर्ड परचेज किए तो यहाँ पे टोटल आ गया। फिर यहाँ पे आए, यहाँ पे लिख दिया मैंने mouse, M O U S C mouse हो गया और एक माउस की प्राइस पड़ी सौ बीस रुपए। और यहाँ पे ऐसे ऐसे फोर्टी नाइन माउस जो है परचेज किया आपने। यहाँ पर आए और यहाँ पर कर दिया मैंने यू एस बी, तो यू एस बी के हिसाब से यहाँ टोटल आ गया। तो ये तीन चीजें हमने दे दी हैं इसमें और यहाँ पे इसको सेव कर लेता हूँ। और सेव करने के बाद अब हमें क्या करना है, अब हमें फॉर्म बनाना है। क्वेरी तो हम पहले ही बना चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ से चलते हैं कहाँ पे, यहाँ से चलते हैं फॉर्म विजार्ड पे। ये फॉर्म विजार्ड पे आए और ये सारी चीजें हमें चाहिए फॉर्म बनाते समय। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो ये सारी चीजें ले लेते हैं टेबल से और यहाँ पर आकर के डेटा कॉलमर फॉर्म में चाहिए, टेबुलर फॉर्म में, ये देख लीजिए। ठीक है, तो अगर डेटा टेबुलर फॉर्म में अगर आप चाहते हो तो टेबुलर फॉर्म में भी ले सकते हैं, या मॉडिफाइड डिजाइन पे जाके क्लिक करेंगे और ये इस तरीके से आ जाएगा। और ये टेबल वन को यहाँ से हटा देंगे, इसका कोई काम नहीं। और इसको थोड़ा छोटा कर लेंगे यहाँ से जाकर के और ऐसे इस तरीके से। ठीक है, और यहाँ से इसको भी थोड़ा छोटा करेंगे ये इस तरीके से, लाइक this. Okay, और यहाँ पर आकर के इसको ड्रैग करके यहाँ पे लेके आएंगे और यहाँ से प्राइस को थोड़ा छोटा कर देंगे और ये साइज छोटा करेंगे। नेम ऑफ आइटम का भी, भी काफी बड़ा है, ये जो स्पेस लिए हुए है, तो इसको भी यहाँ से छोटा कर लेते हैं और यहाँ पे जाकर के इसको भी छोटा कर देते हैं इस तरीके से, ठीक है। और ये जो प्राइस आ रहा है इसको यहाँ पे लेके आएंगे और इसको भी यहाँ पे लेके आ जाएंगे। इसी तरह से यूनिट को भी छोटा करना है यहाँ से, तो ये यूनिट इसको भी छोटा कर लिया हमने। अब यहाँ पे जा करके इसको यहाँ लेके आएंगे यूनिट को, ठीक है, और इसको भी यहाँ पे लाके रख देंगे। इसके बाद हमें टोटल करना है, तो यहाँ से क्या करेंगे, हम टोटल करेंगे, इसको हटा देते हैं और ये जो टोटल करेंगे थोड़ा नीचे लेके आएंगे इसको, और ये जो टोटल है इसको उठा के यहाँ पे लाते हैं हम, यहाँ पे हम टोटल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने टोटल कर दिया और ये जो है पूरा सिलेक्शन में लेकर के अब देख लीजिए किस हिसाब से आप रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप इजीली कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। यहाँ पे जाकर के और फिर कलर कौन सा रखना चाहते हैं वो डिसाइड कर लीजिए, आपके ऊपर डिपेंड करता है ये किस कलर का होगा टेक्स्ट, ठीक है। मैं फिलहाल इसे ब्लैक करता हूँ यहाँ से, और ब्लैक करने के बाद चाहे तो बोल्ड कर सकते हैं, तो ये बोल्ड भी कर दिया हमने। और अब ये बैकग्राउंड किस कलर का होगा ये आपको डिसाइड करना है। फिर यहाँ से जाकर के एक बैकग्राउंड यहाँ पे दे देता हूँ, आ, मेरे हिसाब से ये बैकग्राउंड ठीक रहेगा। और फिर नीचे आता हूँ तो यहाँ पर थोड़ा सा अलग डिफरेंट बैकग्राउंड दे देता हूँ, ये हल्के में, ठीक है। तो ये इस तरीके से हो गया है, आप देख सकते हैं। इसको थोड़ा और इधर की तरफ शिफ्ट कर देता हूँ और ये जो है ना ये पूरा का पूरा हिस्सा इसको यहाँ से छोटा कर लीजिए, क्योंकि इतने बड़े की हमें कोई जरूरत नहीं है अभी फिलहाल, ठीक है। आप ऊपर टाइटल भी दे सकते हैं, कंपनी का नाम वगैरह करना है, सिंपली व्यू पे क्लिक करना है। तो ये देख सकते हैं ये इस तरीके से कुछ आ रहा है, ये पूरी तरह से अरेंज नहीं है अभी। हम क्या कर सकते हैं, अभी डिजाइन व्यू पे इसे लेकर के और एक क्वेरी हम बना लेते हैं अलग से, इसको सेव कर लेते हैं। इसको सेव कर लिया हमने और एक क्वेरी बनाएंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे क्रिएट पे चल के क्वेरी डिजाइन पे चलेंगे और ये टेबल वन को यहाँ ऐड करवा दिया और ये सारे के सारे फील्ड्स हमें ले लेने हैं। तो यहाँ से ड्रैग करके यहाँ लेके आइए, ऑर्डर आईडी के ही बेस पे सर्च करना है। तो ये जो है क्राइटेरिया में यहाँ पे जा करके और यहाँ पे हमें देना है सबसे पहले फॉर्म्स, ठीक है। और फिर यहाँ पे टेबल वन के बेस पे हम सर्च करेंगे। ये जो टेबल वन के नाम से हमने फॉर्म बनाया है उसकी बात कर रहा हूँ, ये टेबल नहीं है, टेबल वन के नाम से जो फॉर्म बनाया वो है, ठीक है। और फिर ऑर्डर आईडी के बेस पे हमें सर्च करना है, तो यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट में ऑर्डर आईडी ही लिखना होगा आपको। तो ये ऑर्डर आईडी ऊपर आ रही है, इसी को मैं ले लेता हूँ और बस इसको सेव कर देना है। यहाँ से क्वेरी वन के ही नाम से सेव कर देता हूँ। और अब चलना है कहाँ पे, क्रिएट पे Report Design करने के लिए। तो यहाँ रिपोर्ट विजार्ड पे चलते हैं और यहाँ पर ध्यान देना है आपको कि यहाँ पर आपको टेबल नहीं चूज करना है, इस बार आपको क्वेरी वन चूज करना है क्योंकि इसकी हमें जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करके ऑर्डर आईडी को अगर अगर, अगर आप प्रायोरिटी देना चाहें या नेम ऑफ आइटम को, तो जिसको भी प्रायोरिटी देना चाहें उसको दे सकते हैं, ठीक है।
और यहाँ पे ग्रुपिंग ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसको ग्रुप किसके साथ करना है तो ये सब चीजें देख लीजिए, ठीक है। और इसके बाद क्या करना है, ओके प्रेस करना है और ओके प्रेस करने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, फिर नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर आउटलाइन पे मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से इस तरीके से जाके और फिर फिनिश पे कर देता हूँ क्लिक। तो ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये आया हुआ है। और यहाँ पर कुछ चीजों को हमें यहाँ पे एडजस्ट करना होगा। यहाँ पे देखिए ये टोटल का कॉलम काफी बड़ा है, इतना बड़ा कॉलम हमें चाहिए नहीं, तो यहाँ से इसको छोटा कर लेते हैं। और फिर यहाँ पे देख सकते हैं आई, और इसको यहाँ से थोड़ा छोटा कर लीजिए और यहाँ पे जो टोटल है इसको यहाँ पे लेके आ जाइए या फिर इसको हटा दीजिए, इस टोटल की कोई जरूरत नहीं। और इसको थोड़ा सा यहाँ से जा करके और नीचे जो है यहाँ पे टोटल को लगा देता हूँ, ठीक है। ये टोटल यहाँ पर आएगा, ये देख सकते हैं आप। टोटल जो हमारा आएगा वो कहाँ आएगा, यहाँ आएगा। और इस टोटल का बैकग्राउंड मैं चेंज कर देता हूँ और थोड़ा सा इसको यहाँ से बड़ा कर देता हूँ ताकि अच्छे से दिखेगा। और बैकग्राउंड चेंज करने के लिए हम होम पे जाएंगे और यहाँ से बैकग्राउंड हम चेंज कर देंगे। कौन से कलर का बैकग्राउंड देना है देख लीजिए आप, ठीक है। तो ये कलर मैं लगा देता हूँ और इसको अलाइन भी कर सकते हैं आप, इसको सेंटर में अलाइन कर दीजिए और ये चीज जो है ये बोल्ड कर देता हूँ, तो ये इस तरीके से दिखेगा। अब आप देख सकते हैं ये एक तरह का स्ट्रक्चर जो है दिखने लगा है बिल लाइक। और अब क्या करना है, ये क्वेरी वन जो आ रहा है इसको हटा दीजिए, इसकी कोई जरूरत नहीं। यहाँ पर हम कोई टाइटल दे सकते हैं, कंपनी का नाम वगैरह जो देना है वो दे सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। इसको ऊपर कर देते हैं, यहाँ से पकड़ के इसको ऊपर कर दीजिए। यहाँ चाहे तो कोई टाइटल भी दे सकते थे आप, कोई दिक्कत नहीं। और इसको इस तरीके से करके अब यहाँ पर क्लिक करना है आपको, तो यहाँ पे ये इस तरीके से नजर आएगा, ठीक है। इसको सेव कर लेता हूं। अब देखिए इसमें करना क्या है, यहाँ पर देख सकते हैं ये अगर किसी को दिया गया है तो सिर्फ order I D one की ही रिपोर्ट हमें प्रिंट होकर आनी चाहिए, ऐसा हमें करना है, ठीक है। तो ये कैसे होगा, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पर अगर मैंने order I D one select किया है और यहाँ पर आता हूँ तो यहाँ तो अभी कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा है, लेकिन यहाँ पर जैसे ही क्लिक करता हूँ रिफ्रेश पे तो ये देखिए ये सिर्फ order I D one की ही डिटेल हमें दिखाई पड़ रही है। इसमें चाहे तो आप बॉर्डर वगैरह भी लगा सकते हैं। बताया था कि टाइटल भी आप ऊपर में दे सकते हैं, तो टाइटल देने के लिए यहाँ पर टाइटल पे क्लिक करके और यहाँ पर टाइटल दे सकते हैं, जो भी कंपनी का नाम हो, ठीक है, करके मैं कुछ दे देता हूँ, ठीक है। और इसको यहाँ से ऊपर कर सकते हैं आप पेज हेडर को, अगर पेज हेडर पे कुछ देना नहीं चाहते हैं तो यहाँ पे इस तरीके से करके ऊपर कर लीजिए। और फिर यहाँ पर इस पूरे के पूरे डेटा को कर लीजिए सेलेक्ट, और सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है, होम पे जाना है और यहाँ पर क्लिक करना है ताकि ये सारी चीजें जो हैं हमें बोल्ड में अच्छे से दिखाई पड़े। और अब इसको सेव कर लीजिए, सेव कर लिया। अब यहाँ पे क्लिक करिए तो आप देख पाएंगे कि इस तरीके से रिपोर्ट जनरेट हो गई है हमारी, ठीक है। और ये order I D वन है और इस तरीके से ये आ रहा है। ये चीज ऊपर में क्यों आ रही है इसको देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ डिजाइन व्यू पे चलते हैं और जैसे ही डिजाइन व्यू पे जाएंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा ये चीज जो है पहले से ऊपर लिखी गई है, ये आ गया है बाय डिफॉल्ट। तो इसको हटा दीजिए आप, इसको हटा देंगे यहाँ से, यहाँ से हटा दिया इसको। और अब इस यहाँ पर पूरे के पूरे डेटा को सेलेक्ट करके और यहाँ से होम पे जाके और बोल्ड कर देना इसको, तो ये बोल्ड भी कर दिया, ठीक है। और अब यहाँ पर व्यू पे क्लिक करिए तो ये देख पाएंगे कि इस तरीके से ये रिपोर्ट आ गई है आपके सामने। उम्मीद करता हूं बात आपके समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि अब अगर मान लीजिए कि किसी और, जैसे मान लीजिए ऑर्डर आईडी टू आपने सेलेक्ट किया, जैसे मान लीजिए ऑर्डर आईडी टू पर आ गए, ये लीजिए ये आ गया ऑर्डर आईडी टू पर। देखिए कर्सर हमारा ऑर्डर आईडी टू पर है, ठीक है। और अब क्या करेंगे हम, अब अगर रिपोर्ट जनरेट करते हैं हम तो देखिए अभी भी ऑर्डर आईडी वन की रिपोर्ट आ रही है, लेकिन जैसे ही रिफ्रेश पर क्लिक करेंगे आप तो ये देखिए ऑर्डर आईडी टू की रिपोर्ट आ गई, ठीक है। और फिर अगर टेबल में आते हैं और जैसे मान लीजिए यहां से मैं बटन भी आप बना सकते हैं, ऑर्डर आईडी थ्री की बात कर लेते हैं अब। अब ये देखिए हमारा कर्सर ऑर्डर आईडी थ्री यानी कि यू एस बी पर है, देख सकते हैं। यहां पर अब क्या करना है, वापस से चलना है रिपोर्ट पर। तो यहाँ पे देखिए टू वाला ही आ रहा है, लेकिन यहाँ पे जैसे ही रिफ्रेश पे क्लिक करेंगे तो यू एस बी की पूरी की पूरी डिटेल आ जाएगी। और यहां से जाकर के और फिर यहां से आप प्रिंट भी इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्रिंट पे जाइए, प्रिंट प्रीव्यू मैं दिखा देता हूं आपको प्रीव्यू कैसा दिखेगा। तो ये देखिए ये शाइनिंग इंडिया मॉल का बिल है और इस तरीके से ये दिखेगा प्रीव्यू। तो उम्मीद करता हूं कि बात आपके समझ में आ गई होगी। और भी नीचे चीजें सेट कर सकते हैं, जैसा एक सॉफ्टवेयर दिखता है वैसा आप बना सकते हैं। और भी चीजों को सेट कर दीजिए, इसमें बॉर्डर वगैरह बना दीजिए। तो चलिए अगले वीडियो में उसको और भी ज्यादा मॉडिफाई करके दिखाऊंगा। Thank you for watching this video.